साथियों नमस्कार, मैं Shafi Mohammad Saifi ncrexpressnews से। जैसा आपको पता है कि हम हमने एक सीरीज चला रखी है शख्सियत। शख्सियत से हम ऐसे लोगों से आपको रूबरू कराते हैं, आपका परिचय कराते हैं जो समाज में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और अपने क्षेत्र में बहुत अच्छा उनका प्रदर्शन है। तो ऐसे ही एक शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अमित गुप्ता जी, जो शुगर के स्पेशलिस्ट हैं, डायबिटीज़ के, और ग्रेटर नोएडा में इनका क्लिनिक है और यह देश विदेश में जाकर इन इनको बहुत पुरस्कार मिले हैं आज तक, और शुगर के मामले में इन्हें बहुत अच्छी जानकारी है। डायबिटीज़ के स्पेशलिस्ट हैं अमित अमित गुप्ता जी। अमित गुप्ता जी, आपका स्वागत है एनसीआर एक्सप्रेस।
नमस्कार, नमस्कार, धन्यवाद सैफी जी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे इस प्रोग्राम में अपने इस प्लेटफॉर्म पे ये मौका दिया।
अच्छा अमित जी, शुगर आज एक ऐसी बीमारी बन चुकी है जो ज़्यादातर लोगों में पाई जाती है, तो आप शुगर के यहाँ स्पेशलिस्ट हैं, विभिन्न जगह आपको पुरस्कार भी मिले हैं बहुत जगह, तो शुगर के बारे में थोड़ा सा बताएं।
सैफी जी, शुगर जो है वो एक ऐसी बीमारी है जो कई कारणों से हमारे समाज में बढ़ती जा रही है और बहुत सारे लोग शुगर की बीमारी से ग्रस्त हैं। शुगर की बीमारी एक इस तरह की बीमारी है जो हमारे शरीर के सभी अंगों को प्रभावित करती है और सभी अंगों को नुकसान कर सकती है। इसका समय रहते पता लगाया जा सकता है और सही इलाज से, सही दवाइयों से इसको नियंत्रण में भी रखा जा सकता है। अगर हम अपनी शुगर को नियंत्रण में रखते हैं तो इसके होने वाले दुष्प्रभाव से भी बच सकते हैं।
अच्छा, शुगर के लक्षण क्या होते हैं?
शुगर के लक्षण कमजोरी महसूस करना, थकान महसूस करना, बहुत अधिक प्यास लगना, बार बार पेशाब के लिए जाना, रात में पेशाब के लिए कई बार उठना, कई बहुत तेज़ भूख लगना, वजन का कम होना, ये सब शुगर के लक्षण हो सकते हैं।
अच्छा, शुगर की बीमारी आजकल बच्चों में भी पाई जाती है, कई मामले अभी सामने आए, छोटे से बच्चों में भी शुगर की बीमारी है, तो क्या सावधानी बरतनी चाहिए?
शुगर की बीमारी लगभग दो कैटेगरी में डिवाइड की जाती है, एक को टाइप टू डायबिटीज़ बोलते हैं और एक को टाइप वन डायबिटीज़ बोलते हैं। सौ में से पचानवे प्रतिशत लोगों को टाइप टू डायबिटीज़ होती है और पाँच प्रतिशत से भी कम लोगों को टाइप वन डायबिटीज़ होती है। जो टाइप वन डायबिटीज़ होती है ये बच्चों में, यंग अडल्ट्स में ज़्यादा देखी जाती है और जो टाइप टू डायबिटीज़ है ये थोड़ा सा मिडल एज में या उसके बाद वाली एज में ज़्यादा देखी जाती है। लेकिन आजकल जो टाइप टू डायबिटीज़ है ये भी बच्चों में बढ़ रही है, क्योंकि बच्चों में फिजिकल एक्टिविटी का अभाव, जेनेटिक फैक्टर्स, स्ट्रेस, तनाव, पढ़ाई का तनाव और मोटापा, ये सब मिलकर के डायबिटीज़ को बढ़ावा दे रहा है।
अच्छा, पचास प्लस लोग, फिफ्टी फोर्टी प्लस जो है एज, इससे ऊपर के लोगों में बहुत ज़्यादा डायबिटीज़ आ रही है, तो उन लोगों को क्या सावधानियां बरतनी चाहिए?
देखिए, सबसे ज़रूरी बात यह है कि अगर आप 50 वर्ष के ऊपर हैं और आपको डायबिटीज़ नहीं भी है तो साल में एक बार अपना कम से कम डायबिटीज़ के लिए चेकअप ज़रूर कराना चाहिए। अगर आपको डायबिटीज़ है तो डायबिटीज़ के लिए नियमित रूप से इलाज करना बहुत ज़रूरी है। खान पान को समझना, नियमित रूप से फिजिकल एक्सरसाइज, फिजिकल एक्टिविटी करना और साथ में अपनी दवाइयों को भी बराबर लेना और शुगर को चेक करते रहना। अगर हम इन चार चीज़ का अनुकरण करें तो हम अपनी शुगर को नियंत्रण में रख सकते हैं।
और कोई सुझाव शुगर के बारे में?
शुगर के बारे में मेरा सुझाव यही है कि शुगर की बीमारी के बारे में बहुत सारी भ्रांतियां हैं और उन्हीं भ्रांतियों के चक्कर में लोग अपने नुकसान कर बैठते हैं और सही इलाज तक नहीं पहुंच पाते। तो मेरा सभी से यह अनुरोध रहेगा कि सबसे पहले इस बीमारी के लक्षण को पहचानें। कई बार ये बीमारी साइलेंट भी हो सकती है और ज़रूरी नहीं कि लक्षण आपको दिखाई दें। अगर आपको बीमारी के बारे में जानकारी है, आपको पता है कि आपको शुगर की बीमारी है, तो किसी भी अपने डॉक्टर से मिल करके अपनी शुगर का इलाज करें।